बुल बद्री विशाल भगवान की जै हनुमान जी के मंदिर पे बरफ पड़ रही है उपर अब हम सोच रहे हैं कि दीरे दीरे ये बरफ सरक जाए नीचे टीन से नीचे आ जाए बहुत अच्छी बात है आओ आओ नीचे ज्यादा देर बरफ उपर टीन पे हनुमान जी के मंदिर में नहीं रहनी चाहिए जै बद्री विशाल आओ ज्यादा देर बिल्कुल नहीं बरफ चाहिए हमें बद्री नाद जी के अशीरबाद से हनुमान जी का मंदिर है और ये मंदिर पे बरप बिल्कुल नहीं है नीजिए हो रही है जुना हो रही है जुना हो रही है जैहो बरप पड़ रही है मंदिर बदरिया जी ये हमारे श्री हनवान जी के दोजा और ये श्री हनवान जी के मंदिर के चट के उपर बरफ है अब परातना है कि ये भटाक से नीचे आई जाए अब धीरे धीरे द्रिश्य अच्छा होता है देखने में और देखने में द्रिश्य के साथ साथ हमें टीन की चिंता है टीन पे ज़्यादा भार नहीं होना चाहिए आने वाली है श्री राम जै राम जै जै राम आने वाली है अगर अभी नीचे चट से गिरेगी अभी आप सब लोग देख देखते हैं अभी बवान बदरिनाजी के धाम में श्री हनमान मंदिर आई नीचे आने वाली है बरफ नीचे आने वाली है आई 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 आने वाली है विल्कुल ये एक और एक और बड़ी जोर से जै आप एक और ये ये जै बदरिविशाल जै बदरिविशाल आई एक एक फूट से ज़्यादा बरफ जम गई है देखिए ये ये बदरिनाजी के मंदिर श्री हनमान जी में छट पे ये बसे गोर पीस रह गया ये धीरे धीरे आ रहे हैं नीचे ये बदरिविशाल जै बदरिविशाल जै ये है बदरिविशाल जी में श्री हनमान मंदिर जी जो खाक चोक श्री हनमान मंदिर का अस्तान श्री हनमान जी का 18 का जो श्टेक्शर है ये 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 श्रीविशाला के नुमा बना है इसलिए कि इसके उपर ज्यादा देर बरफ ठहर ना पाए क्योकि फिर बरफ ठहरेगी तो दिकलीफ होती है स्टेक्टर पूर भार नहीं होना चाहिए टीन पे बहुत ज़्यादा बरफ होने से और बरफ बहुत ज़्यादा पड़ रही है श्री हनुमान जी महराज जी की जिए